Indian philosophy and tradition played significant role in conceiving and shaping the monuments and the art in India. Discuss. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या है, Indian philosophy, भारतीय दर्शन और परंपरा के बारे में पूछा जा रहा है कि किस तरीके से इन्होंने बहुत ही अहम भूमिका निभाई in conceiving and shaping the monuments and the art in India. कि जो भारत में आज की डेट में जितनी भी monuments बनी हुई हैं, जो इमारतें बनी हुई हैं पुरानी, और जो कला है भारत की, ये किस तरीके से प्रभावित हुई हैं Indian philosophy, इंडियन भारतीय दर्शन और भारतीय परंपराओं से, ये चीज़ें आपको बतानी है। अगेन जब आप बताएंगे Indian philosophy तो आपको जानकारी होनी चाहिए, एग्जाम्पल्स होने चाहिए, monuments के आपको एग्जाम्पल्स मिलने चाहिए, ठीक है। सो ब्रीफली आपको बताना है कि Indian philosophy और जो tradition है वो क्या-क्या होती है। Indian philosophy में आप बता सकते हैं कि एंशिएंट India में क्या फिलोसफी थी, मिडिवल India में क्या फिलोसफी हमारी जो मेजर फिलोसफीज रही हैं बता सकते हैं, भक्ति मूवमेंट, सूफी मूवमेंट्स, then जो वैदिक फिलोसफी रही है, हमारे वैदिक स्कूल्स रहे, जो हमारे जितने भी मीमांसा वगैरह, इन सब चीज़ों के बारे में बता सकते हैं आप, ठीक है। और फिर आपको बताना है कि इनका इंपैक्ट कैसा रहा, कि how did they play a role in conceiving and shaping the monuments, what was the influence of Indian philosophy in shaping the monuments and art. Finally conclusion देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। The reason we have mention कि गिव कंक्लूजन because ये ढाई सौ वर्ड का है, तो मान लीजिए आप यहाँ पे उतने वर्ड्स नहीं लिख पाते हैं तो कंक्लूजन में थोड़े से वर्ड्स आप कवर कर सकते हैं। चलिए जल्दी स्टार्ट कर लेते हैं। India has been a land of several schools of philosophical thoughts, ठीक है, जिसमें कि अगर आप देखें वैदिक फिलोसफी है, बुद्धिस्ट फिलोसफी है, जैन फिलोसफी है। ये धर्म तो थे ही, ये बाद में आगे जाके धर्म बन गए, लेकिन शुरुआत इनकी फिलोसफी के रूप में ही हुई थी। उसके बाद सूफिज्म है और भक्ति मूवमेंट्स हैं, और फिर वही हमने एक कनेक्टिंग लाइन दे दी कि these schools have helped shape and conceive the monuments and the arts of India, ठीक है। आप ये जो आपका हो गया इंट्रोडक्शन, इसको आप अगेन स्किप कर सकते हैं क्योंकि इसमें ज्यादा कुछ है नहीं लिखने का। एंड then आप डायरेक्टली बता सकते हैं the bearing of Indian philosophical values such as tolerance, love, devotion, sacrifice etcetera can be seen on the Indian monuments. देखिए किस तरीके से दिखाते हैं हम आपको, क्या-क्या उदाहरण है। अगेन उदाहरण आप कोई भी दे सकते हैं, वो यहाँ पे हम सीमित नहीं रख रहे हैं, वो आपके उदाहरण कुछ और होंगे, किसी और, अ, के उदाहरण कुछ और होंगे, लेकिन हमारे जो उदाहरण है वो ये हैं। अगर हम बात करते हैं मुगल स्कूल ऑफ architecture की, it was developed by infusing Persian style with the Indian style of architecture. जब मुगल स्कूल वाले आए, देखिए जो मुगल्स आए तो हो सकता था कि वो केवल अपना पर्शियन स्टाइल ही लेकर आते, वो कहते कि जी नहीं, हम तो केवल और केवल पर्शियन स्टाइल में ही इन, अ, जो architecture है उसको बनाने वाले हैं। लेकिन आपको और मुझे मालूम है कि जो मुगल्स का स्टाइल था, it was called as Indo Islamic style, am I correct? क्योंकि इन्होंने इंडियन स्टाइल से भी प्रभावित हुए, तो कहीं ना कहीं जो इंडियन tradition था और Indian philosophy थी उसका आपको कहीं ना कहीं इंपैक्ट देखने को मिलता है monuments में। तो आपने क्या किया, आपका एग्जाम्पल क्या आया, ये हो गया आपका एग्जाम्पल।
कि जी जो मुगल स्कूल ऑफ architecture है, जो मिनारेट्स हैं जो आपकी इस तरीके से बनाई जाती हैं, ठीक है, जो उन्होंने दरवाजे बनाए वो कहीं ना कहीं इंडियन स्कूल से भी प्रभावित थे। Similarly, the great temples built by the Cholas, such as the magnificent Brihadeshwara temple, were inspired by tradition of temple worship and rituals. कि आपने इतना बड़ा मंदिर क्यों बनाया? चोलास जो इंपीरियल चोलास थे, उन वो मंदिर बनाते तो उन्होंने बड़े-बड़े मंदिर बनाने क्यों शुरू किए? चोलास के पहले जो लोग मंदिर बना रहे थे, मंदिर कभी भी बड़े नहीं थे। साउथ इंडिया में ही टेम्पल्स बड़े बनने क्यों शुरू हुए? क्योंकि भारत में परंपरा थी कि हमें मंदिरों में जाके जो है पूजा पाठ करनी है और हमें अपने रीति रिवाज पूरे करने हैं। तो इसीलिए the great temples built by the Cholas, such as the magnificent Brihadeshwara temple, were inspired by tradition. आप समझ रहे हैं किस तरीके से ये आपका हो गया एग्जाम्पल और ये आपका हो गया कनेक्ट, कि हम जो है ट्रेडिशन से ही इंस्पायर हुए थे, जिसके चलते इतने बड़े-बड़े मंदिर बनाए गए थे। ये टेम्पल रिफ्लेक्ट करते हैं इंपीरियल चोलास की फिलॉसफी। सिमिलरली अगर और भी चीजें हैं, जो स्टूपास बनाए गए, जो बाकी बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स बनाई गई, आर्किटेक्चरल स्ट्रक्चर्स बनाए गए एंशिएंट इंडिया में, वो कहीं ना कहीं बुद्धिस्ट फिलॉसफी को ही तो बताते हैं। हमने देखिए जितनी भी जटक स्टोरीज हैं, राइट, जितनी भी जटक स्टोरीज आपको पिलर्स में देखने को मिलती हैं, जो बुद्धिस्ट का स्टूपा है, सांची का स्टूपा है, या फिर और सारनाथ का स्टूपा है, वहां पे जो पिलर्स में आपने देखा होगा, अगर आपने विजिट भी किया होगा, मैं यहाँ पे फोटो इंक्लूड कर सकता था बट I am sorry मैंने नहीं करी। यहाँ पे जो दरवाजे बने होते हैं, बहुत ही विशालकाय दरवाजे बने होते हैं, एंट्रेंसेस बनी होती हैं। इन एंट्रेंसेस में यहाँ पे क्या लिखा होता है, जटक स्टोरीज ही तो होती हैं, ठीक है, जो अशोका ने किया, धम्मा के अपने चीज़ों को लिखा उनमें। धम्मा भी एक तरह की फिलॉसफी है जो कि हमारे प्राचीन भारत में हमें देखने को मिली। अशोकन पिलर्स देख सकते हैं, रॉक एडिक्ट्स देख सकते हैं, propagate the Buddha's views on Dhamma. Similar चीज़ है, बिल्कुल सिमिलर चीज़ है कि जो चीज़ें बुद्धिस्ट फिलॉसफी की थी वो आपको बुद्धिस्ट architecture में देखने को मिलती हैं या नहीं देखने को मिलती हैं। architecture हुआ, आर्ट हुआ, आपको सभी जगह देखने को मिलता है। सिमिलरली जो जैन टेम्पल है, सच एज दिलवाड़ा जैन का टेम्पल है माउंट आबू में, उसके बाद खजुराहो का टेम्पल है आपका, अ, in Madhya Pradesh, they all reflect the fine philosophical thoughts of Jainism, है कि नहीं? बिल्कुल है। सो, ऐसी चीजें आप यहाँ पे कनेक्ट बता सकते हैं। देखिए अगर आपकी इंट्रोडक्शन क्लियर है कि आप किस किस चीज के बारे में बात करने वाले हैं, तो आगे एग्जाम्पल्स देने is not a tough thing. और इंट्रोडक्शन क्लियर कैसे होती है? अगर आपकी अप्रोच क्लियर है, बस इतनी सी ही बात है। बहुत आसान क्वेश्चन था, जितने आप यहाँ पे एग्जाम्पल्स दे पाएंगे उतना बेहतर आपका आंसर बन जाएगा। The dargahs of Sufi saints are open to people of all types of religious affiliations, much on the line of Sufi philosophy. देखिए जितनी भी दरगाहें बनाई गई थी, आज की डेट में आप भारत में किसी भी दरगाह में जा सकते हैं, ठीक है, भले आप किसी भी धर्म को बिलोंग करते हो, ये गारंटी हमें हमारा संविधान देता है, ठीक है। और ये चीज सूफी फिलॉसफी थी। सूफी फिलॉसफी क्या थी? लव होना चाहिए, टॉलरेंस होनी चाहिए, ठीक है, उसके बाद डिवोशन होना चाहिए, प्रेम होना चाहिए, लोगों से प्रेम होना चाहिए, किसी भी धर्म के हों, और उसी आधार पे उन्होंने दरगाहें बनाई थी। सिमिलरली भक्ति मूवमेंट से इंस्पायर होके जो गुरुद्वारा बनाए गए थे वो भी ऑलमोस्ट सेम चीज थी।
Thus, the monuments in India were deeply influenced by the various philosophical thoughts at different degrees. हम इस बात को कह सकते हैं, है कि नहीं? अगेन पूरा का पूरा मेरा आंसर जो है फोकस करता है एग्जाम्पल्स के ऊपर। मैंने कितने एग्जाम्पल्स इंक्लूड किए? पहला एग्जाम्पल मुगल स्कूल का, दूसरा एग्जाम्पल चोलास का, तीसरा एग्जाम्पल बुद्धिस्ट का, चौथा एग्जाम्पल धम्मा का, पांचवा एग्जाम्पल Jainism का, छठा एग्जाम्पल सूफी का, सातवां एग्जाम्पल भक्ति मूवमेंट का। सेवन एग्जाम्पल्स आपने बता दिए और कुछ नहीं चाहिए आपको। This is how you are expected to write the answer. जितने आपके एग्जाम्पल्स होंगे उतना बेटर आपका आंसर बन जाएगा। क्लियर है बात?